कि नमस्कार अध्याए दस गुरुत्वा गर्शन और इसमें हम गुरुत्य उत्वरन पढ़ रहे थे ठीक है जो हमारा टॉपिक जो चल रहा था वो था गुरुत्विय त्वरन घुठविय त्वरन में हमने देख लिया था कि जो प्रत्वि थी ना वो प्रत्वि पूरी तरह से गोल नहीं है चप्टी है प्रत्वी पूरी तरह से गोल नहीं है, प्रत्वी थोड़ी सी चप्टी है, ठीक है, किस तरह से, हमने देखा था, पिसली क्लास में, ज्यादा चप्टी बना दी, है ना, थोड़ा सा कम कर देता हूं, प्रत्वी थोड़ी ऐसी है, और, इस तरह से, ठीक है, और हमने देखा थ कि यह जो त्रज्जा है एक्वेटोरियल और यह पूलर यो द्रव वन तो आर पूल और आर ईसे लिखा था मैंने आर पी मतलब पूल वाली त्रज्जा और यह विश्याग द्रज्जाग और बिश्वत यह त्रज्जाग यह हमने कर लिया था G M बटे आर सारवते कुलता कर सन्य अतांक प्रतिविद दर्भिमान और प्रतिविद अज्या का इसक्वायर इस तरह से हमने इसको देखा था ठीक है अब बहाँ आपको दो चीज हमने दो सुत्र लिखे थे एक तो लिखा था मैंने G E बराबर G M तो common है upon R E square और दूसरा formula था G R बराबर ठीक है पोल G polar बराबर G M upon R P square ये दो सुत्र हमने पिछली क्लास में कर लिये थे और इन दोरों में relation भी हमने देख लिया था कि जब R E मतलब equatorial वाली जो त्रिज्जा है वो अगर ज्यादा होगी तो G E इसके compare में क्या होगा कम होगा ठीक है तो उसी line को लिखने की बाद थी आज तो पहले था आप सुत्रों को एक बार दोबारा से लिखे जिससे आपको इस सुत्र याद हो जाए और यहां से conclusion क्या निकलता है कि G P is greater than G E यह है conclusion हमारा ठीक है ना गुर्तियों तुरन पोलर पोल पर ठीक है ज्यादा होगा बजाए एक क्वेटोरियल के क्योंकि जो हमने यहां एक चीज और देखी थोड़ी सी जो आर जो बस्तू का था और उसको नेगलेजिवल कर लिया था ठीक है यह आप कर रहे हैं फिर इसको लिखते हैं देखिए यहां लिखना क्या है कि प्रत्वी की त्रिज्जा द्रुगों से विशुवत की ओर जाने पर बढ़ती है द्रुगों से विशुवत की ओर जाने पर बढ़ती है ठीक है इसलिए जी का मान इसलिए जी का मान कहां ज्यादा होगा कोंस पर ज्यादा होगा बजाय बिशुवत की ठीक है यही बात में द्रुगों पर अधिक एवं विशुवत पर कम होता है दरवाँ पर देखोगा और विशुवत पर कैसा होगा कम होगा एवं पर कम होगा देखोगा देखोगा और विशुवत पर कैसा है यह आपने देखे लिए कि द्रवों से विश्वत की और जाने पर इंपोर्टेंट में इसको इसलिए जोड़ दे रहा हूं क्योंकि यह आगे तक आने वाली आगे तक आने वाली चीज है आप कम्पेटिशन का एक्जाम भी दोंगे ना कोई भी अपने जो बरती परिक्षा होती है उस तरह यह परिक् प्रत्विक सत्य है अब इस सत्य से मैं एच उचाई पर चला गया मालो यह मैंने एच उचाई माल ली एक तो एच और आर की दोनों जुड़ जाएंगे उसमें तो आर बराबर एच प्लस आर ओफ पी हम पोल वाले बजा रहे हैं इसलिए ठीक है अब देखिए इन दोनों को इसकी तुलना करेंगे हम इसकी और इस सूत्र की तो यहां से सूत्र क्या बनेगा जी पी बराबर जी अब बटे आर पी प्लस क्या है एच पहले लिखा था किया मैंने पहले लिखता हूं उससे फरक नहीं पड़ेगा एच प्लस आर पी इसको आएगा अब बताईए यह मान इस मान से ज्यादा आएगा या कम आएगा तो यह आप खुदी बताईए बही कोई संख्या है उस जुड़ और रही है जब कुछ नंकिया मैं जुड़ रही है तो मान बढ़ जाएगा मान बढ़ेगा ना इसका प्लस करने के बाद उसको आर खर लेंगे तो यह मान बढ़ गया इस मान के बढ़ते ही यह जो पोल पर जो गृतितरन है जो क्या हो जाएगा घट जाएगा ऐस इसा ही एक्वेटोरियल पर भी ऐसा ही होगा यहां पर भी अगर मैं हट उचाई ले लूँ तो यहां पर भी इसमें क्या होगा है एच डैस और जुड़ जाएगी इस इसलिए एक इसिंपल लाइन मान समझा बताना चाहूं तो प्रत्वी की सतह से हैच उचाई पर या किसी पर जाने पर गुरुत्विय तुरण का मान घट जाता है गुरुत्विय तुरण का मान कम हो जाता है प्रत्वी सतह से हैच उचाई तक उपर जाने पर गुरुत्विय तुरण का मान घट जाता है आपने देखी लिया किस तरह से घट जाता है नीचे वाली राशी ठीक है एक लाइन आपके नोट कर लें अब एक प्रस्ण है जिसका कि मैं आंसर तो सबको पता है आंसर हम सभी जानते हैं कि प्रत्वी सतह पर गुरुत्विय तुरण कितना होता है और मैं उसको सौल करके यहां दिखा रहा हूं आपको देखो इस तरह से बन सकता है कि यदि कोई व्यक्ति प्रत्रुप पर क्या क दिखे आएगा वह आपको यहां इस इन सूत्रों से पता चल जाएगा ठीक है प्रस्ण है प्रत्वी सतह पर गुरुत्विय तुरण का मान ग्याद करो सारी आपको बैलियू यहां पर रखनी होंगी सारी जो मान है वो रख के निकलना पड़ेगा यहां दिया हुआ है आपको प्रत्वी का द्रेवेमान यदि प्रत्वी का द्रेवेमान बराबर 6 गुना 10 की घात 24 किलो ग्राम लगवर इतना ही होता है ठीक है और त्रज्या किसकी प्रत्वी की 6400 किलो मिटर यह इतनी होती है 6400 किलो मिटर और प्रत्वी का द्रेवेमान कितना होता है 6 गुना 10 की घात 24 किलो ग्राम फिक है अब मुझे निकालना है जी सथायगा प्रत्वी की सथायगा जी एं बटे आर सतय पर आर क्या रहेगा आर ही रहेगा प्रत्वी ति जटेगा ना गटेगा लेकिन प्रत्वी सथाげ से अंधर जायेंगे वह बात ओर थोड़ी एक एक्स्टा जोड़ देता हूं मैं यह दी प्रत्वी सत्य कि अंदर गई तो क्या होगा वह आप खुद इसकी कल्पना करेंगे यहां तक तरिज्जा है आर अगर मैं एच अंदर चला गया तो जी पर क्या एफेक्ट आएगा ठीक है यह आप कल्पना करें और इसका अंसर ब क्रफ इसकेट आएगा ठीके एचार मानझ एच अंदर इसकेट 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 अंदेगे, रखेमान 6.67 इंट तन तन तनफी पर फिफ़ लिएट नवेट, एफ यहाँद्स्ति पाटेड़ तो क्या वानद्या थावर ट्रेज्या तो जोगना, मैं चौशाट सो, यह तो रखा हमने इसको किलो मीटर में, ठीक है, अब इसको बदलना पड़ेगा मुझे मीटर में, है ना, एक किलो मीटर में, एक हजार मीटर, दस्कीगात तीन, और दस्कीगात तीन, दोनों जुड़ जाएंगे, क्या हो जाएगा, दस्कीगात, अब यह मीट हो चुका है, ठीक है, जब आप इसको सौल करेंगे, आपको सीधाई आंसर याद रख लो, 9.8 मीटर प्रती सेकंड स्क्वायर, यह इसका आंसर आजा है, ठीक है, ठीक है, यह प्रत्वी सेकंड पर गुरुतिय तुरंग का मान होता है, मैंने डारेक्टी लिख दिया है, हमने सौल करने में यहाँ टाइम बेस्ट नहीं गया, आप इसको सौल करेंगे, आपका अनसर यही आएगा, ठीक है, 9.8 meter per second square, यह इसे किया है, देखो, चौशाट सार समझ मनी आ रहा, चौशाट सो किलो मीटर, इसको मैंने लिख दिया, चौशाट सो गुना एक हजार मीटर, चौशाट सो गुना दसकी का तीन मीटर, यह हुआ, इसको दो बार लिखा है मैंने, तो चौशाट सो गुना दसकी का तीन गुना, चौशाट सो गुना दसकी का तीन मीटर, इसको एरन आ रहा, इसलिए, जब इसको लिखेंगे, तो चौशाट सो गुना, चौशाट सो गुना दसकी का तीन मीटर, यह लिखा है मैंने, 6400 गुना 6400 गुन दस्किगाद दस्किगाद 6 ठीक है? पर ले आप इसको जल्दी से अगला हमारी बिंदु है बिविन ग्रहाओं पर गुरुत्विय तुरन का मान इसको हम जब सवाल करते हैं प्रस्न सौल करते हैं तो इसको लगबग बराबर 10 मीटर प्रति सेकंड इसक्वाइर हम यूज कर लेते हैं जिससे क्या होता है कि हमारी जो केल्पूलिशन है वो इजी हो जाती है ठीक है ना? तो आप इसको एग्जेक्ट अंसर एग्जेक्ट वेल्यू ये है ठीक है? जब आप इसको प्रस्न पर यूज करते हैं लिग अलग अलग ग्रह मों पर गुर्बाँ तुर्ण कितना कितना होता है। वह आपको सुत्र से पता लगता होगा कि जिस इंद्रह का वे मैं ग्रहा की लगवग बिरावर हैं। तो जिसका रबीमान जादा होगा उसका जादा होुगए। ज्यदा होगा जिसका दिभस्तक preocup निया हे समाना एकल ऑा बात है करेगी तिरज्य आपड़ जिसकी जम्हाला होगी उसका जीघ कम होगा और जिसकी क्लिके एक anti and कि तो यह देखेंगा नियम्य ऴुवन गरहों का गृत्विए टुरन चोटे से ब्रेक के बाद अगर आप चंटी नहीं देख पा रहे हैं तो आज ही आपने केबल आपरेटर या डीटी एच आपरेटर से समपर करें जन टी वी एक फ्री चैनल है अगर आप चंटी वी नहीं देख पा रहे हैं तो आज ही अपने केबल आपरेटर या डीटी एच आपरेटर से समपर करें जन टी वी एक फ्री चैनल है अगर आप चंटी वी नहीं देख पा रहे हैं तो आज ही अपने केबल ओपरेटर या DTH ओपरेटर से संपर करें फिर्षान। कहते हैं, फिर्षान। विपिन्निगरावंका गुलुक्त विए त्वरान, ठीक है, देखिए. यहां टेबल बनादी मैंने, 3.7 बुद्ध का मीटर प्रति सेकंड स्क्वाइर, हमें रटना किसी का नहीं है, ठीक है, हमें एक आइडिया पता होना चाहिए, सबसे ज़्यादा किसका है, और सबसे कम किसका, यहां पर दोनों आपको दिखाए दे रहे हैं, सबसे कम आपको किस रब्यमान बहुत ज़्यादा है, प्रैस्पती का, लिखना चाहरद लिखने हैं आप, यह बात मैं आपको पहली बता चुका हूँ, कि G बराबर G M बटे R स्क्वार, यहां से अगर देखा जाए, तो G is directly proportional to M, मतलब उसके द्रब्यमान के सीधर समान पाती, और G is proportional to बन अपान R, स्क्वाइर, त्रज्या के स्क्वाइर के ब्यूत करमान पाती, इसका मतलब यहां से क्या हुआ, यदि द्रब्यमान बढ़ेगा, तो G का मान बढ़ेगा, यहां से देखो, अगर M यह बढ़ने का चिन्न है ठीक है तो G बढ़ेगा और यहां से देखो अगर R बढ़ेगा तो G बहुत तेजी से गटेगा तो कि इसको आइर भी है उसका अब हम बात करते हैं चंद्रमा का गुरुत्ति वे तुरण उसमें द्रभिमान है चंद्रमा का गुरुत्ति वे तुरण बराबर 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 नौ पॉइंट आठ मेटर प्रति सेकेंड स्कॉयर इसमें भाग देदो आग 6 काम. प्रत्विका. 9.8 प्रत्विका हो गया और उसके उसमें 6 का भाग देदी क्योंकि एक बटे 6 होता है तो सिब्सकों सॉल्ट करेंगे आप तो देखिए. 6 बंजा 6, 66 या 36 ठीक है? 1.6 मेटर प्रति सेकेंड स्कॉयर ठीक है? हमने एक टिजेट का लिया है. इतना आजाएगा चंदरमा का मेटर सेकेंड स्कॉयर 1.6 मेटर सेके. आप आगे एक-दो यूनिट दनिकाले भाग देले उसमें कोई बड़ी वाल ओ. अब हमने यहाप सुत्र जब देखा है तो यहाँ देखिए यह गुरुत्य तुरण है इसे गुरुत्य तुरण में बस्तू के बारे में कहीं कोई चर्चा नहीं हो रही है यहाँ देखिए बस्तू के बारे में कुछ भी बात नहीं है यहाँ पर ठीक है कि बस्तू कैसी होनी चाहिए बस्तू का दर्बिमान क्या हो बस्तू का आकार क्या हो उसके बारे में कहीं कोई बात यहाँ दिखाई नहीं दे रही है इसका मतलब जो गुरुत्य तुरण है बस् बस्टू के दर्भिनक्राकिक नहीं कर रहा है देखु है यह निये प्रतुवर दर्भिमान यह प्रतु द्र्ज्जा नहीं आ मेन यह लिए नहीं तो पॉपर सांगे दिया है बस्तु को उपर से ग्रयाते समय जो बस्तु है ना तो उसके दर्वेमान की कोई चर्चा है और ना ही उसकी संद्चना की कोई चर्चा है ठीक है तो गुर्त्वय तुरन पॉइंट क्या बनेगा गुर्त्वय तुरन बस्तु के बस्तु की आकरती एवं उसके दर्वेमान पर नहीं करता बस्तु की आकरती एवं उसके दर्वेमान पर नहीं करता इसका मतलब क्या हुआ कि मैं दो बस्तु है ठीक है जिनका दर्वेमान अलग अलग है उनको समान उचाई से छोड़ता हूँ मैंने दो बस्तु ली जिनका द्रिवमान अलग अलग और उनको मैंने समान उचाई से छोड़ा जब मैं उनको समान उचाई से छोड़ूँगा तो क्या धरातल तक वो एक समान समय में पहुंचेंगी तुकि गुरुतियो तुरन कैसा है उनको उपर लगने वाला बराबर है ग कर दो दो'M not asमान में नी-चाई सोड़ रहा हूं देखिए क्या दोनलस अमान में पहुंचेंगी पहला प्रस्ण बताइए क्या अैसा होगा अ enabling कर के देख सा यहां यह जयानit नहीं होगा तो कर देख लेंगा चलो मैं करते देखता हूं आप देखना कौन पहले पहुंचता है नीचे और कौन बाद पहुंचता है कि देखिए मारकर तो पहली चला गया और पेपर बहुत समय बाद नीचे पहुंचा तो यह क्या रहा है कि गुरुति तो रहन बस्तु की आकरती हो उसके द्रिविमान पर नहीं करता अरे भई हमने पेपर लिया था पेपर का जो सHoasफ और भीमान जादा है ठीक है यह पहली वात दूसरी बात इसका आकरकति देखिए यह यृतना बड़ा इसका खुंछ्षै उसका कारण बदाए आद कि इसका कारन सा 돼खो इसका कारण विल सही बताया धेको इसका कारन ग्षान अश排 हो इसका कारन है बफ्रक्रण का घरसन वह अगर इसी प्रियोग को हम निर्वात में करें एक निर्वात की नली ले लूँ मैं मैं एक निर्वात की नली बना देता हूं और उस निर्वात की नली में अगर मैं पेपर इस निर्वात की नली मैंने एक पेपर लिया और यहां एक यह मार कर ले लिया जब मैं दौनों को छोड़ूँगा यहां से दौनों की उचाई मैंने समान रखी और यहां पर इसको बंद कर दिया गया अब और इसमे कर दिया हमने निर्वात जब इनको यहां से छोड़ा जाएगा तो यह इस धरातल पर समान समय में पोँचेंगे और दोनों साथ साथ चलेंगे क्योंकि यहां पर घरसन नहीं है यहां घरसन नहीं होगा बायू नहीं है तो जो अलग अलग टाइम नीचे बस्तुएं समान मुचाई से धरातल तक समान समय में नहीं पहुचती समान समय में समान उचाई से धरातल तक नहीं पहुचती किसके कारण बायू के घरसन के कारण ठीक है तो यह पॉइंट हमारा इसके साथ ही जुड़ जाएगा अब हम गती की समिकरन लिखेंगे जो मैंने उस टाइम भी आपको बता दी थी तो जी के प्रभाब में गुर्त्वा कर्शन के प्रभाब में उर्ध्वादर गती की समिकरनों को लिखा जाएगा ठीक है तो देखिए जी के प्रभाब में न्यूटन की गती की समिकरन गती की समिकरन ठीक है जहाँ जहाँ वहाँ रेखे तोरण ए आ रहा था ठीक है एक को हम रिप्लेस करेंगे जी से रेखे तोरण जेगे हम क्या लिखेंगे गृति दरण जहाँ जहां हमने ए लिखा है वहाँ वहाँ हम जी लिखेंगे अब जी में भी हम चिन्ने का ध्यान रखेंगे जब बस तू उपर से नीचे आ रही है तब तो जी रहेगा धनात्मक और जब बस तू नीचे से उपर जा रही है तो जी रहेगा रिनात्मत ठीक है यहाँ लिख रहा हूँ उपर से नीचे की और जी हम लिखेंगे थनात्मा उपर से नीचे की और ठीक है और नीचे से उपर की और जी हम लिखेंगे मतलब यहाँ लिखूँगा मैं प्लस जी और यहाँ लिखूँगा मैं माइनस जी इस दोना बातों को बहुत ध्यान से आप समझ लेंगे अब इस्तिती एक केस वन पेंड़ उपर से नीचे स्वतंत्रता पूर्वग गिरने पर ठीक है गती की पहली समिकरान पेंड़ से बन क्या होती है वी बराबर यू प्लस अट वी बराबर यू प्लस अट तो यहां क्या बन जाएगी वी बराबर यू प्लस एक जाए लिख दूँगा मैं जी इवती की पहली समिकरान है ऑल कर पेंड़ समिकरान अथे बराबर यू ती ब्लस एक बटे दो एक स्कूरे कि लेंडिक बन जाएगी लखीए जल्दी से ठीक है, तीसरी समिगरान V square बरावर U square plus 2 G S ये गती की तीसरी समिगरान, ये तो उपर से नीचे सतंता पूरवक गरने हैं, ठीक है? और case 2 है, पिंड को नीचे से उपर की और फैकने पर, अब हमने पिंड को नीचे से उपर फैका है, तो देखो क्या होगा, V बरावर U minus G T, नमर एक, S बरावर U T minus 1 बटे 2 G T square और V square बरावर U square minus 2 G S, तो ये समिगरान हो गई हैं आपकी गती की तीनों समिगरान, दोनों रूप में. अब यहां एक छोटा सा modification हमें करना होगा, ये जो S है ना, ये है, रेक ये दूरी, अब इसको उर्दादर दूरी के लिए हम लिखते हैं, H के रूप में, ठीक है, तो आप इस एक समिगरान को बस, इस एक समिगरान को आप एक बार यहां नीचे और लिख लेंगे, इसका जो modification, modified रूप है, तो V स्कॉाइर वरावर U स्कॉाइर प्लस 2G और H, ठीक है, S की जगाएप हम लिख देंगे, H, उचाई, उचाई उदवादर है ना, यहां पर इसलिए, और S हाई इस तरह लिखेंगे, तो V स्कॉाइर वरावर U स्कॉाइर माइनस 2G H, तो यहां पर भी हमने इसका छोटा स modification किया है, चीज वो ही है, तो यह आप दोनों चीज़ें इंदर भी note कर लें है. झाल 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 अब हमारे अगला बिद्लू रहेगा द्रब्यमान और भार देखें द्रब्यमान क्या होता है किसी बस्तू में उपस्तित द्रब्य की मात्रा द्रब्यमान कहलाता है और बस्तू का द्रब्यमान किसी भी इस्थान पर परिवर्तित नहीं होता है उसको आप चाय प्रत्वी पर रखो या चंद्रमा पर रखो या किसी दूसरे ग्रह पर ले जाओ चंद्रमा उपक ग्रह है प्रत्वी का लेकिन आप प्रत्वी अलाबा किसी बुद्धु सुकृ पर मंगल पर वाले जाए तो वहाँ पर भी ले जाओगे तो उसका द्रभ्यम बस्तु में पस्चित द्रव्य की मात्रा लेकिन जो उसका भार होता है वो भार उसका अलग हो सकता है भार डिपेंड करेगा कि वो उस बस्तु को आपने कहां रखा हुआ है प्रती पर रखा है या किसी दूसरे ग्रह पर आप उसको लेके चले गए ठीक है तो पहला मैं बात दिख रहा हूँ यहाँ पर द्रव्यमान ठीक है किसी बस्तु में उपस्थित द्रव्य की मात्रा उसका द्रव्यमान होता है ठीक है द्रव्य की मात्रा यह द्रव्यमान सीधा सीधा कनेक्टेड है जड़त उसे ठीक है तो द्रव्यमान जड़त्व से सम्बंदित है अर्थात यदी बस्तु का द्रव्यमान अधिक है तो उसका जड़त्व भी अधिक होगा यदी बस्तु का द्रव्यमान अधिक है तो उसका जड़त्व कैसा होगा अधिक होगा अधिक है तो रही द्रव्यमान की बात अब आता है भार भार क्या है लिख लें आप किसी बस्तु में उपस्ते द्रव्यमान की मात्रा किसी बस्तु में उपस्ते द्रव्यमान अधिक होगा लेकिन जो भार है न वो भार होता है बल, यह हम कल करेंगे भार, आज नहीं करेंगे, भार होता है बल, बहेवल है जिससे प्रत्री वस्तु को अपनी ओर खीच रही है, वो उसका भार होता है, ठीक है, तो भार अगली ग्लास में करेंगे और से चैप्टर को आगे बढ़ाएं लेकिन अगली ग्लास इसमें उसको और आगे बढ़ाएंगे तक नमस्कार.